हेलो फ्रेंड्स, स्वागत करता हूं आप सबका अपनी इस नई वीडियो में। और वीडियो का थंबनेल देखकर आप समझ गए होंगे कि ये candy pocket mining एप्लीकेशन के बारे में है वीडियो, और बिना स्किप किए आपको देखना होगा ये वीडियो, क्योंकि यहाँ पर मैं काफ़ी सारे इंपॉर्टेंट अपडेट देने वाला हूँ। आप ऑलरेडी देख रहे हैं मेरे पास 5751 कैंडीज़ इकट्ठी हो चुकी हैं, जो कि लगभग 1725 डॉलर की हो जाती हैं। पैंसठ दिन हो चुके हैं मुझे माइनिंग करते हुए, यानी आज से दो महीना पहले मैंने आपको ये एप्लीकेशन शेयर की थी। आप मेरे प्रीवियस वीडियो में जाएंगे, जिसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दूंगा। मैंने पूरा रजिस्ट्रेशन प्रोसेस उसमें बता रखा है, आप चेकआउट कर सकते हैं। सिंपल है, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं लिंक इसका दे दूंगा, आप ज्वाइन कर लीजिएगा फॉर्म फिल करके उसको। और यहाँ पर आपको यहाँ पर इस तरीके से दिखाई देगा, और यहाँ पे इन ऑपरेशन पे आपने क्लिक करना होता है। आपका 24 घंटे का जो माइनिंग है, देखिए मेरे को 20 घंटे नौ हार हो चुके हैं। 3 घंटे बाद मेरी माइनिंग फिर से स्टार्ट होगी यहाँ पे क्लिक करने के बाद, ठीक है। जो स्पीड आपको मिलती है यहाँ पे, देखिए मैं आपको बता देता हूँ यहाँ पे <clears throat> कि यहाँ पे आपको इस तरीके से पूरी की पूरी आपको टीम दिखाई देगी। जैसे आप देख सकते हैं कि मेरे पास यहाँ पे जो टीम है, अगर वो टीम बढ़ती जाती है आपकी, तो आपको जो है स्पीड भी आपकी जो है बढ़ती जाती है। देखिए मेरे यहाँ पे आप देख सकते हैं मैं डायमंड nft पे पहुँच चुका हूँ मैं। आप देखिएगा, ये देखिए मेरी जो अभी यहाँ पे डायमंड nft लिखा रहा है, आपके यहाँ पे आयरन nft लिखी आएगी, ठीक है। आप जैसे जैसे टीम को बढ़ाते जाएंगे आपकी जो nft है वो इंक्रीज़ होती जाएगी, और जो नोड पर ये काम कर रहा है तो नोड का जो हैश रेट है वो भी बढ़ता जाएगा। आपको यहाँ पे 0.04 की स्पीड मिलेगी, वो जो कि बहुत कम होगी, लेकिन लगभग दिन में आप लगभग तीन डॉलर के आसपास तक का फिर भी कॉइन माइन कर लेंगे, ठीक है। अब मुझे यहाँ पे पर घंटे मतलब पर हार मुझे यहाँ पे देखिए आप चार पॉइंट सिक्स फाइव फोर कॉइन मिल जाते हैं हर घंटे के, यानी 24 घंटे में मुझे आप समझ सकते हैं लगभग 100 से ऊपर के कॉइन्स मिल जाते हैं, ठीक है। और धीरे धीरे जैसे जैसे टीम आप बढ़ाते रहेंगे सिर्फ डायरेक्ट स्पेस है तो ही आपको ये जो कम टोकन्स हैं इसकी स्पीड बढ़ेगी। और यहाँ पर आपको प्लस मेरा थर्टी परसेंट मुझे बोनस भी मिल चुका है, क्योंकि मैं यहाँ पे अच्छा वर्क कर रहा हूँ। तो मैं आप सबसे रिक्वेस्ट करूँगा कि आप भी इसमें माइनिंग ज़रूर करें, क्योंकि ये एक अच्छी कम्युनिटी है। और यहाँ पर देखेंगे आप नोड्स पर ये वर्किंग कर रहे हैं, इनके हैश रेट्स वगैरह, आप इन सब चीज़ों पर अगर अच्छे से ध्यान देंगे तो आपको काफ़ी चीज़ें क्लियर होंगी। मैं ट्विटर हैंडल पे ले चलता हूँ इनका, आपको candy pocket आईओ के नाम से इनका ये ट्विटर हैंडल है, जहाँ पे चौदह हज़ार से ऊपर के फॉलोअर हो चुके हैं। अभी इस एप्लीकेशन को ज़्यादा टाइम नहीं हुआ दोस्तों, सिर्फ तीन महीने हुए हैं, और तीन महीने के अंदर ही ये बहुत ही अच्छा हो चुका है, ठीक है। यहाँ पे देखिए इन्होंने अपडेट भी दे, लगातार अपडेट देते हैं। जो लगातार अपडेट्स देती रहती है कम्युनिटी, वो कहीं ना कहीं एक दो साल में अच्छी ग्रो कर जाती है और बहुत अच्छा प्रॉफिट आप लोगों को दे जाती है। जैसे पी आई है, कोर है। इससे पहले मैं आपको कल की डेट में कोर को किस तरीके से विड्रॉल करना उसका वीडियो दे चुका हूँ। तो जिन लोगों ने विड्रॉल नहीं लगाया है वो विड्रॉल उसको देख के लगा लें, समझ लें और दोस्तों के साथ शेयर भी कर दें उस वीडियो को, ताकि सभी लोग विड्रॉल लगा लें। नहीं तो आपके जो कोर कॉइन्स आपके सिर्फ कोर के एप्लीकेशन में ही पड़े रह जाएंगे।
देखिए यहाँ पे candy pocket की बात करते हैं, the revolutionary new platform allow you to mine token for free in less than five minute. Okay, you can download the app, register and mining candy. ठीक है, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि इन्होंने पूरा का पूरा ये आई, आई मतलब मीडियम पे आर्टिकल्स भी हैं इनका। ठीक है, आप इसको अच्छे से रीड कर सकते हैं। ठीक है, और ये पूरा Metaverse WEB3 का टोकन है, तो काफ़ी अच्छा इसकी आगे डिमांड रहने वाली है, राइट। और काफ़ी अच्छी कम्युनिटी ग्रो हो रही है और तेज़ी से अभी तीन महीने में लगभग पंद्रह हज़ार यूज़र्स हो चुके हैं। तो अब जैसे जैसे यूज़र्स बढ़ते जा रहे हैं तो और ज़्यादा, अभी चार घंटे पहले भी इन्होंने दिया है the join that candy pocket community and the take the first step toward the effortless crypto currency mining और अमन मोबाइल, राइट। तो इन्होंने ये पूरा का पूरा दे रखा है, राइट। तो ये कुछ नहीं है, चौबीस घंटे में आपको एक बार क्लिक करना है और आप अपने दोस्तों को इनवाइट करके अपनी पावर्स को बढ़ा सकते हैं। जिस तरीके से आप मेरे देख रहे हैं, मेरे उसमें जो पावर्स हैं, ओके, बढ़ी हुई हैं, तो आप उसको देख सकते हैं, अच्छे से समझ सकते हैं। और ये काफ़ी प्रोसेस इन्होंने बता रखे हैं किस किस तरीके से आप candy टोकन्स को अर्न कर सकते हैं। और यहाँ पे कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं जो आपको समझनी पड़ेंगी। इसके Total Supply मैं आपको बता देता हूँ। Total the total supply of candy token is two point one billion, यानी ये कोर के बराबर की सप्लाई है इसकी, दो सौ दस crore. Okay, so for more than twelve percent of the token have been mined, मतलब बारह परसेंट टोकन जो है वो माइंड भी हो चुके हैं। ठीक है, twelve percent of the token have been minted by more than twenty two lakh user world wide. दो लाख से ज़्यादा इसमें यूजर्स हो चुके हैं जो कि बारह परसेंट से ज़्यादा टोकन मिंट भी कर चुके हैं। तो आप इस यहाँ पे इस चीज़ ग्राफ को थोड़ा सा देखिए, बारह परसेंट इनके जो हैं टोकन्स ऑलरेडी 2.1 बिलियंस में से माइंड हो चुके हैं, क्योंकि अभी माइनिंग के लिए ही अवेलेबल हैं ये। ओके, और जो दो लाख यूज़र उन्हें माइन कर दिए हैं इस टाइम पे। आप मैं अब 2.1 बिलियन यानी आप समझ सकते हैं 210 करोड़ का 12 परसेंट अगर मैं निकाल दूं तो लगभग 25 करोड़ 20 लाख कॉइन तो दोस्तों माइन हो चुके हैं। और मैं कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें आपको इसमें और बताने वाला हूँ। एट वन बिलियन सप्लाई पे क्या हो जाएगा, वन यानी 100 करोड़ की जब सप्लाई इसकी हो जाएगी तो माइनिंग जो है स्टॉप हो जाएगी, यानी 25 करोड़ माइन हो चुके हैं तीन महीने के अंदर। अब यूज़र बढ़ते जा रहे हैं, तो मुझे लगता है जहाँ तक कि जो वन बिलियन की सप्लाई है, वन बिलियन की जो सप्लाई यानी सौ करोड़ यानी पिचहत्तर करोड़ और बचे हुए हैं, ये आने वाले छः महीने के अंदर हो जाने चाहिए कम से कम। ठीक है, छः महीने के अंदर हो जाने चाहिए, यानी ये कहीं ना कहीं मई जून के आसपास में इसकी माइनिंग स्टॉप हो जाएगी और C to C trading will be started. Okay, ये हो जाएगी। और 120 करोड़ पे क्या होगा, candy metaverse will be officially launch, metaverse launch हो जाएगा इसका। और डेढ़ बिलियन की सप्लाई पे यानी डेढ़ सौ करोड़ पे क्या होगा, dividend will be distributed, ninety percent of the business profit will be distributed to candy holders.
जितने भी candy होल्डर्स हैं उनको जो डिविडेंड्स है वो मिलेगा, राइट। तो ये बहुत ही बड़ी गुड न्यूज़ है दोस्तों। ज़्यादा कॉइन्स बचे नहीं है, तीन महीने में पच्चीस करोड़ माइन हो चुके हैं, तो जो बचे हुए हैं पिछहत्तर करोड़ मेरे हिसाब से यूज़र्स बढ़ते जा रहे हैं। अब पहले तो यूज़र्स कम थे तो भी पच्चीस करोड़ कॉइन माइन हो गए, तो अब तो यूज़र बढ़ गए हैं तो और जल्दी होंगे। तो चार से पाँच महीने या हो सकते हैं तीन महीने के अंदर या चार महीने, मतलब मान के चलिए मई जून के अंदर कहीं ना कहीं यहाँ पर माइनिंग स्टॉप होने वाली है। तो आपके पास टाइम भी कम है, फटाफट डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाएंगे। मैं काफ़ी सारी चीज़ें टोकन्स के बारे में आपको बता चुका हूँ। सिंपली कुछ नहीं करना है, आपको हर 24 घंटे में यहाँ पे इन ऑपरेशन पे क्लिक करना है और एक्टिव रहना है। और जितना ज़्यादा आप डायरेक्ट में अपने लगा लेंगे आईडीज़ को, उतनी ज़्यादा आपकी स्पीड बढ़ जाएगी, उतना ज़्यादा आप जो एनएफटी वो मेटावर्स की जो स्पीड है वो देखिए यहाँ पे हैश रेट ये लिखा है ना, देखिए आप यहाँ पे इसको कर सकते हैं, ठीक है। और अभी मेरे जो हैश रेट है आप देख सकते हैं पर घंटे में मुझे कितना मिल रहा है, ठीक है। और ये अगर मैं इसको शेयर पे क्लिक करता हूँ तो आप यहाँ पे थोड़ा सा देखेंगे तो देखिए first come and first bid get twenty dollar million worth of candy token for free, right. तो यहाँ पर इस तरीके से है, तो यानी स्पीड आप बढ़ा सकते हैं अपने दोस्तों के साथ। बाकी आप खुद भी इसको करते रहिए, चार पाँच महीने की इसकी माइनिंग है। और अभी ये सितंबर लास्ट में ही लॉन्च हुआ है, छब्बीस सितंबर को, तो अभी तीन से चार तीन महीने ही मान के चलिए इसे हुए हैं अभी। तो तेज़ी से काम कीजिए दोस्तों। और ये अबाउट हैश रेट पे आपको थोड़ा सा मैं एक बता देता हूँ ये किस तरीके से होता है। आप देख सकते हैं कि आप अभी आयरन एनएफटी पर हैं, ठीक है। जब आप कोई भी डायरेक्ट नहीं लगाएंगे, जीरो एन डायरेक्ट पे होंगे, जीरो से छः अगर डायरेक्ट तक लगा देते तो भी आप आयरन एन एफ टी पे रहते हैं और आपकी स्पीड जीरो पॉइंट फोर रहती है पर घंटे की। आप अगर सात से पंद्रह लोगों को ज्वाइन करवा देते हैं तो आप सिल्वर एनएफटी पे आ जाते हैं और आपकी जीरो डबल स्पीड हो जाती है। गोल्ड एनएफटी यानी सोलह से उनतीस लोगों को आप ज्वाइन करवा देते हैं तो आपकी speed one two one point two हो जाती है। डायमंड एनएफटी यानी तीस से ज़्यादा लोगों को जैसे मैंने ज्वाइन करवाया हुआ है तो आपकी स्पीड वन पॉइंट एट हो जाती है, जो मेरी है, लेकिन मेरी स्पीड और ज़्यादा इसलिए बढ़ गई है क्योंकि आ, मुझे थर्टी परसेंट का बोनस भी एक्स्ट्रा मिल गया है, ठीक है। और फीजन इनकम आपको मिल जाती है, stage one direct recommendation increase, इतना आपका ये भी बढ़ जाता है, ये फीजन इनकम भी मेरे को मिलती है। नोट प्रॉफिट्स भी आपको मिलते हैं। ग्लोबल जूनियर नोट्स अगर आपके उन्नीस से लेकर निन्यानवे डायरेक्ट हैं तो आपको जीरो पॉइंट जो पर पर्सन इन थ्री जनरेशन पे मिलेगी, तीन जनरेशन तक। और ग्लोबल मिडल नोड सौ से लेकर एक सौ निन्यानवे यूजर्स हो जाते हैं तो आपको फोर जनरेशन पे ग्लोबल सीनियर नोड। दोस्तों कम टाइम रह गया है, मैं बता रहा हूँ आपको बहुत कम टाइम रह गया है। तीन से चार महीने के अंदर मेरे उम्मीद है कि ये पिछहत्तर करोड़ ख़त्म हो जाएंगे, ठीक है। और हर अट्ठारह डेज़ में कम्युनिटी माइन की जो कॉरस्पॉन्सिंग हैश रेट है वो इंक्रीज हो जाती है आपके दस आ, मतलब परसेंट। तो देखिए अट्ठारह यानी अट्ठारह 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 करके छत्तीस चौवन दिन होते हैं, मेरे पैंसठ दिन हो चुके हैं, तो मेरे थर्टी परसेंट इसलिए बढ़ गया है, ठीक है। The upper limit of the single user income is hundred, मतलब एक बार आप मैक्सिमम जो आप कमा सकते हैं वो हंड्रेड बी एच पर हर कमा सकते हैं। अभी मैं फोर पे हूँ तो ये मैं और ज़्यादा भी कमा सकता हूँ। दोस्तों यहाँ पे आप समझ सकते हैं, मैंने ये काफ़ी सारी चीज़ें आप लोगों को अच्छे से बता दी हैं, उम्मीद करता हूँ आपको समझ आ गई होंगी। और बिना देर किए आप इसको ज्वाइन करेंगे। जिन लोगों ने दो महीने पहले ज्वाइन किया वो लोग लगातार माइन करते रहिए, और जो लोग माइन मिंग में अभी नए जुड़े हैं और माइनिंग पे अभी इस एप्लीकेशन पे नए आना चाहते हैं वो फटाफट डिस्क्रिप्शन बॉक्स के लिंक से इसको ज्वाइन करेंगे और बिना देर किए फटाफट इसमें माइनिंग करेंगे। सिर्फ तीन से चार महीने की माइनिंग और रहेगी। सारी अपडेट्स मैं आपको इस वीडियो में दे ही चुका हूँ, ठीक है। वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को क्लिक कीजिए। मेरी माइनिंग से रिलेटेड और काफ़ी सारी वीडियोज़ मेरे चैनल पर रहती हैं, सारे लेटेस्ट अपडेट, सारी लेटेस्ट एप्लीकेशन मैं माइनिंग की आपको प्रोवाइड करता रहता हूँ। तो सारे एप्लीकेशन को ज़रूर ज्वाइन कीजिए, क्योंकि 2023 और 2024 में आप मार्केट आप देखिए अब ट्रेंड की तरफ जा रहा है। आप अब जो माइन कॉइनिंग्स हैं वो कॉइन्स हैं वो अच्छे से लॉन्च होंगे और अच्छा प्रॉफिट आप लोगों को देके जाने वाले हैं। Thank you so much.